नमस्कार। आइए आज इस सत्र में जानते हैं गिरदावरी के बारे में। खेतों में किसानों द्वारा कई प्रकार की फसलें लगाई जाती है। इन्हीं फसलों के आधार पर इन्हें कई योजनाओं का लाभ मिलता है। गिरदावरी में राजस्व और कृषि विभाग के अधिकारी खेत खलिहान में जाकर लगी फसलों का सत्यापन करते हैं और उसका रिकॉर्ड तैयार करते हैं। इसे ही गिरदावरी कहा जाता है। इसी रिकॉर्ड के आधार पर किसानों को धान खरीदी, मक्का खरीदी, क्षतिपूर्ति, बीमा, प्रोत्साहन राशि, अनुदान, सहायता आदि का लाभ दिया जाता है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि गिरदावरी का अर्थ खेत खलिहान में लगी फसलों का सत्यापन और उसका रिकॉर्ड तैयार करना होता है। दूसरे शब्दों में किसानों की भूमि और फसलों का आकलन करने, खेत में मौके पर जाकर फसलों का आकलन एवं सत्यापन कर रिपोर्ट तैयार की जाती है, इसे ही गिरदावरी कहते हैं। इंग्लिश में इसे Crop Inspection या Harvest Inspection कहा जाता है। गिरदावरी रिपोर्ट कौन तैयार करता है? क्षेत्र के पटवारी गिरदावरी रिपोर्ट तैयार करते हैं। इसमें पटवारी फील्ड में जाकर किसानों का रकबा देखते हैं और किसान कितने रकबे में कौन-कौन सी फसलें लिए हैं उनका खाका तैयार करते हैं। रिपोर्ट में यह भी लिखा जाता है कि कितने रकबे में कौन सी फसल ली गई है। रिपोर्ट में सभी आवश्यक जानकारियों के साथ साथ अब आधार नंबर और मोबाइल नंबर भी देना जरूरी कर दिया गया है। कृषि व राजस्व विभाग के अधिकारियों और कर्मचारियों की टीम फील्ड पर उतरकर गांव-गांव में घूमकर खेती से संबंधित आंकड़ों की पुष्टि करते हैं तथा संबंधित आंकड़ों को ठीक करने के लिए आवश्यक कार्रवाई करते हैं। गिरदावरी रिपोर्ट कब तैयार किया जाता है? यहाँ पर उदाहरण के तौर पर एक पुराना शेड्यूल दर्शाया गया है ताकि इससे आपको एक अनुमान लग सके या आप एक आइडिया लगा सकें। खरीफ की फसलों का 30 सितंबर तक और रबी की फसलों का 10 फरवरी तक गिरदावरी रिपोर्ट बनाने का कार्यक्रम तय किया जाता है। इसके बाद ग्रामवार रिपोर्ट का प्रारंभिक प्रकाशन किया जाता है। तत्पश्चात दावा आपत्ति आमंत्रित किया जाता है। इसके बाद दावा आपत्ति का निराकरण कर खसरा रिपोर्ट में एवं भुइयां सॉफ्टवेयर की प्रविष्टि में संशोधन किया जाता है।
यहाँ पर उदाहरण के तौर पर एक सॉफ्टवेयर का डैशबोर्ड या मुख्य पृष्ठ दिखाया गया है, जिसमें गिरदावरी संबंधित डेटा या आंकड़े उपलब्ध हैं। अधिकृत व्यक्तियों द्वारा यहाँ से संबंधित रिपोर्ट आदि देखा जा सकता है या डाउनलोड किया जा सकता है। इन जानकारियों के आधार पर गिरदावरी के मुख्य बिंदु या महत्वपूर्ण बातें इस प्रकार हैं। गिरदावरी की रिपोर्ट विभिन्न योजनाओं से मिलने वाले आर्थिक अनुदान और प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के लिए जरूरी है। प्राकृतिक आपदा आदि के कारण फसल को हुए नुकसान या क्षति का आकलन करने के लिए आवश्यकता अनुसार विशेष या स्पेशल गिरदावरी कराई जा सकती है। राजस्व विभाग द्वारा वारिस को भी नामांकित किया जाता है, जिससे धान बेचने में परेशानी ना हो और योजनाओं का लाभ उसे दिया जा सकता है। गिरदावरी के लिए राजस्व विभाग के पटवारी, राजस्व निरीक्षक द्वारा किसानों के खेतों के सभी खसरों का भौतिक सत्यापन किया जाता है। खेत में कौन सी फसल बोई गई है, धान एवं उसकी किस्म, मूंग, उड़द एवं अन्य फसलें जो बोई गई है, उसकी संपूर्ण जानकारी का भौतिक सत्यापन कर जानकारी अद्यतन या अपडेट की जाती है। खसरे के अंतर्गत फसल, पेड़, मकान, सिंचाई सुविधा इत्यादि की संपूर्ण जानकारी ली जाती है एवं खसरे में इसकी प्रविष्टि की जाती है। इस कार्य के निरीक्षण के लिए जिला प्रशासन के वरिष्ठ अधिकारी मौके पर उपस्थित रहते हैं। कृषि के जानकारों के अनुसार गिरदावरी की प्रक्रिया के दौरान किसानों द्वारा बोई गई फसल का वास्तविक रकबा ही रिकॉर्ड में दर्ज किया जाता है। खेत की मेड़, मकान, कुआँ सहित अन्य हिस्से जो खेत के रकबे के साथ जुड़े हुए हैं, उसे किसान की भूमि के रिकॉर्ड में शामिल नहीं किया जाता है। धन्यवाद।